Friends, welcome on RCI online Pathshala. देखिए क्वेश्चन है solve the equation using matrix method. तो मैं हिंदी मीडियम के लिए बोल दूं कि केवल और केवल आपको ये क्वेश्चन नंबर 11 है और उसका पार्ट फर्स्ट है ये। तो आव्यूह विधि के द्वारा समीकरण को हल कीजिए, केवल इतना सा है। अब इसके बाद आप देख सकते हैं क्या लिखोगे, 2 -1 3 4 और यहां पे क्या होगा x और y, और यहां पे क्या होगा -2 और 3। आप इसको क्या बोल सकते हो, ax equal to b, ax equal to b where a equal to क्या है, a equal to 2 -1 3 4 ये है। अब उसके बाद देखिए a equal to ये है और x equal to क्या आएगा, x equal to आपके पास आएगा x और y, और b equal to क्या होगा -2 और 3। अब यहां से आप लिख सकते हो by using matrix method, by using matrix method, आव्यूह विधि का प्रयोग करने पर क्या होगा, x equal to A inverse B, और इसे नंबर 1 डाल दो। सुनिए ध्यान से, सबसे पहले क्वेश्चन था, क्वेश्चन को हमने मैट्रिक्स फॉर्म में लिख लिया 2 -1 3 4 और x y। क्यों लिखा, आप इससे मल्टीप्लाई करो 2x - y 3x + 4y आ गया ना वही। उसके बाद देखो ax equal to b यूं आप लिखते हो, बाय यूजिंग मैट्रिक्स मेथड क्या होगा, बोथ साइड्स है। ये मैं पिछली क्लास में करवा चुका हूं, आपने वहां से अगर वीडियो को ढंग से पढ़ा है और सीखा है तो आप समझ गए होंगे कि आप यहां पे ये बार बार नहीं लिखेंगे कि both sides multiplying by A inverse therefore x equal to ऐसा कुछ, ज्यादा क्वेश्चन की लेंथ नहीं ले जानी। अपन ने क्या किया, ax equal to b किया, direct x equal to A inverse b। अब कैसे भी करके a inverse b को सोल्व कर लो और आपका आंसर आ जाएगा। यहां तक अपना काम हो चुका है। उसके बाद देखिए now a equal to क्या है, 2 -1 और 3 और 4 है, ये आ गया ना। अब इसके बाद देखिए ये एक्स्ट्रा है, आपको कोई काम का नहीं है, आपने नोट कर लिया ही होगा। तो देखिए इसके आगे कैसे करेंगे, देखिए अब आप क्या करोगे, determinant of A find out करो पहले। 2 -1 3 4 ये आ गया। अब देखो 8 + 3 क्या आ गया, 11, not equal to 0, therefore A inverse exists. देखो क्या कहा है मैंने, ax equal to b था, उसको हमने x equal to A inverse b में कन्वर्ट किया और फिर क्या आया, a equal to this one है, तो determinant of A find out करो, वो क्या होगा 2 -1 3 4। अब इसे सोल्व करने पर क्या आएगा 11, और 11 क्या है, not equal to 0 है, तो क्या कहोगे, देयरफॉर ए इनवर्स एग्जिस्ट्स, मतलब ए इनवर्स का अस्तित्व विद्यमान है या ए इनवर्स विद्यमान है। उसके बाद क्या होगा, ए इनवर्स इक्वल टू क्या होता है, 1 upon determinant of A into adjoint of A, उसके बाद 1 अपॉन 11। अब adjoint of A find out करने के लिए जो मुख्य विकर्ण है, जो प्रिंसिपल डायगोनल है, उसके एलिमेंट्स को क्या कर दो, परिवर्तित कर दो, आपस में एक दूसरे की जगह चेंज कर दो, और जो दूसरा वाला है इस पे क्या लगा दो, माइनस, माइनस माइनस क्या होगा, प्लस, और ऐसे ही यहां पे क्या होगा, -3 हो गया। इन दोनों को चेंज करते हैं, इनके माइनस लगा देते हैं, यहां माइनस लगाया तो माइनस माइनस प्लस बन गया, यहां पे माइनस, और ये मैं बता भी चुका। अब उसके बाद देखिए value of A inverse put in first we get. अब देखो बहुत इजी हो गया है क्वेश्चन। अब देखो या आप ऐसा भी लिख सकते हो, value of A inverse x and b put in first, मतलब सभी की वैल्यूज रखो। x की वैल्यू क्या है, xy हो गया। A inverse क्या होगा, 1/11 और 4 1 -3 2, और b का वैल्यू क्या है, -2 3, ये रहा ना, इसको यहां पे पुट कर दिया। अब इसे सोल्व कर लो आसानी से, देखो फिर क्या आता है। देखिए अब उसके बाद क्या होगा, x y 1/11। अब ये तो जो दो मैट्रिक्स दिखाई दे रहे हैं, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो तो क्या आएगा, देखो -8 प्लस 3 और ये क्या होगा 6 प्लस 6। देखो -3 6 और ये 6 हो गया, और यहां से क्या होगा x y equal to 1/11 minus 5 और यहां पे 12। तो देखिए एक्स वाई और यहां पे क्या होगा -5/12 और 12/11। अब क्या करोगे, बोथ साइड्स बाय कंपेयरिंग, क्या होगा x equal to -5/12 और यहां क्या होगा y equal to 12/11, और यही आपका क्या है फाइनल आंसर है। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चंस करने हैं। अब ये हमने 2 × 2 का किया है, अब आपको 3 × 3 का नेक्स्ट वीडियो में कराएंगे।